जिसका खुद विश्वास नहीं, वो क्या अविश्वास लाएगा मोदी जी के लिए? तो वो अविश्वास प्रस्ताव भी गिरेगा, जो इंडिया अलायंस बना है उसकी साख भी गिरेगी।
नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news24 और मैं हूं स्वाति आपके साथ। विपक्षी दलों के द्वारा लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाए जाने पर आया भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता तथा बिहार सरकार के पूर्व उद्योग मंत्री Shahnawaz Hussain का बयान। बता दें कि विपक्षी दलों के द्वारा अविश्वास प्रस्ताव लाए जाने पर Shahnawaz Hussain ने विपक्षी दलों पर जमकर निशाना साधा है। तो आइए एक नजर पूरी खबर पर डालते हैं। लोकसभा में विपक्षी पार्टियों के द्वारा अविश्वास प्रस्ताव लाए जाने को लेकर बीजेपी नेता Shahnawaz Hussain ने निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि जिनका खुद ही कोई विश्वास नहीं, वो क्या अविश्वास प्रस्ताव लाएंगे, ये अविश्वास प्रस्ताव गिर जाएगा। साथ ही उन्होंने कहा कि वहीं नए बने अलायंस इंडिया की भी साख गिरेगी। एनडीए सभी विषयों पर चर्चा करने के लिए तैयार है, लेकिन विपक्ष कोई बात करने को तैयार ही नहीं है। साथ ही उन्होंने कहा कि फिर से मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगे। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री देश को विश्व गुरु बनाने के लिए काम कर रहे हैं, जो पूरा भी होगा। साथ ही आपको बता दें कि सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव को नियम एक सौ अंठानवे के तहत लोकसभा में पेश किया जाता है। इस अविश्वास प्रस्ताव को पेश करने के लिए ही करीब 50 विपक्षी सांसदों का समर्थन होना जरूरी है। लोकसभा में सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव एक अहम कदम माना जाता है। अगर संसद में अविश्वास प्रस्ताव लाया जाए और सदन के इक्यावन प्रतिशत सांसद अविश्वास प्रस्ताव के पक्ष में मतदान करते हैं तो ये पारित हो जाता है और माना जाता है कि सरकार ने बहुमत खो दिया है और उसे पद से इस्तीफा देना होगा। सरकार को या तो विश्वास मत लाकर सदन में अपना बहुमत साबित करना होता है या विपक्ष अविश्वास प्रस्ताव लाने के बाद सरकार से बहुमत साबित करने के लिए कह सकता है। हालांकि ये जरूरी नहीं है कि विपक्षी दल सिर्फ सरकार गिराने के उद्देश्य से ही अविश्वास प्रस्ताव पेश करते हैं। कई बार विपक्ष सरकार को राष्ट्रीय महत्व के किसी मुद्दे पर चर्चा करने के लिए मजबूर करने के लिए भी अविश्वास प्रस्ताव लाता है। साथ ही हमारे इस रिपोर्ट को भी देखिए।
विपक्ष बड़ी-बड़ी बातें कर रहा है, हम लोग सारे विषय पर चर्चा को तैयार हैं, लेकिन विपक्ष ने अविश्वास प्रस्ताव लाने का काम किया है, जिसका खुद विश्वास नहीं, वो क्या अविश्वास लाएगा मोदी जी के लिए? तो वो अविश्वास प्रस्ताव भी गिरेगा और जो इंडिया अलायंस बना है उसकी साख भी गिरेगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में 38 दल नरेंद्र मोदी जी के साथ हैं और हम सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास लेकर चल रहे हैं। एक जो गारंटी है देश की जनता की, वो मोदी जी के साथ है, तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाने का, और मोदी जी की गारंटी है भारत को विश्व गुरु बनाने का। इस पर हम सब काम कर रहे हैं। मैं पूरे बिहार और देश में घूम रहा हूं, लेकिन भागलपुर में नौ साल जो पूरे हुए प्रधानमंत्री के, आज भी करीब एक दर्जन गांव का में जाकर प्रधानमंत्री का संदेश पहुंचाने का काम किया है।
तो आपने सुना भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता तथा बिहार सरकार के पूर्व उद्योग मंत्री Shahnawaz Hussain को, जिन्होंने विपक्ष द्वारा केंद्र सरकार के खिलाफ लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाए जाने पर कहा कि जिनका खुद का विश्वास नहीं वो क्या अविश्वास प्रस्ताव लाएंगे। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर Shahnawaz Hussain ने कहा कि मोदी जी ही तीसरी बार भी देश के प्रधानमंत्री बनेंगे। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल ek news24 को सब्सक्राइब कर लें। यदि आप हमें Facebook पर देख पा रहे हैं तो हमारे Facebook पेज को भी फॉलो करें। धन्यवाद।